नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज से लेकर अगले तीन दिनों तक में मेष राशि वाले जातकों का दिनचर्या कैसे रहने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको लाभ मिलने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें कि ताकि रोजाना राशिफल आपको समय समय पर मिल सके। निवेश संबंधी योजना पर कार्य होगा। दिल की बजाय दिमाग से काम ले, भावना में आकर आप अपना नुकसान भी कर सकते हैं। बच्चों के बीच भविष्य संबंधी कुछ योजनाएं बनेंगी और हिम्मत और सांस द्वारा असंभव कार्य को भी आसानी से आप संभव भी बना लेंगे। जोखिमपूर्ण कार्यों से दूर ही रहें अथवा बहुत सोच विचार करके ही कदम उठाएं। किसी नजदीकी रिश्तेदार से मामूली सी बात पर भी कहा सुनी हो सकती है, जिसका असर पारिवारिक और संबंधों पर भी पड़ने वाली है। कामकाज के माहौल आपके पक्ष में रहेगा और किसी महत्वपूर्ण कार्य में से और निवेश करना और आपके भविष्य में सुरक्षित भी और आपके लिए रखने वाले हैं। परंतु ध्यान रखें कि किसी कर्मचारी की वजह से आपको कोई बड़ा नुकसान आपके लिए हो सकते हैं। पारिवारिक सदस्यों के बीच में उचित समानजय और प्रेम बना रहेंगे। प्रेम संबंधों में मजबूती बढ़ेंगी। अत्यधिक भागा दौड़ी की वजह से थकान और सिर में दर्द भी रहने वाले हैं। थोड़ा और समय प्रकृति के लिए और शांति में भी बिताने से ताजगी आपके लिए महसूस होने वाली है। संतान के सुख की प्राप्ति होने के योग भी बने हुए हैं। वृद्धियों पर विजय हासिल करने में कामयाब होंगे। आसपास के लोगों से और कुछ नई बातें सीखने को मिल सकती हैं जो अपने रिश्ते में आत्मविश्वास महसूस करते हैं। वह पूरे दिन प्यार भरे से शब्दों का अनुभव करेंगे और आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहने वाली है। घर में कोई नई चीज भी और खरीद कर भी ला सकती हैं। यदि आपके व्यवसाय में पिछले कुछ दिनों से कोई तनाव चल रहा था तो वह भी समाप्त होंगे। आप ऑफिस में और काम को भी पूरा करने में पूरी तरह से आप सक्षम होंगे। अपने सहकर्मियों के लिए थोड़ा बेहतर तरीके से भी जानने के लिए दिन बहुत ही अच्छा रहने वाली है और आपको वर्कआउट शुरू करने का प्रयत्न आपके लिए ज़रूर करने होंगे। अनिद्रा महसूस भी से भी हो रही डॉक्टर से संपर्क करने होंगे। आप में से कुछ लोग और अपने दोस्तों के साथ घूमने जाने का भी प्लान भी बना सकते हैं। मेष राशि वाले जातकों के लिए आज से लेकर अगले तीन दिन में आपके लिए महत्वपूर्ण दिन भी रहने वाले हैं। विद्यार्थियों ने यदि किसी परीक्षा को दिया था तो उसके परिणाम भी हो सकते हैं। रिश्तों में एक नई और कभी संचार कभी होगा। प्रकृति में से और संपत्ति संबंधी मामले में से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन आपको किसी पर भरोसा करना समस्या दे सकती है, इसलिए आप बहुत सावधानी बरतने होंगे। और आप अपने मन के बीच किसी बात को भी और अपनी माता जी से साझा कर सकते हैं। मामा पक्ष से भी आपको मेल मिलाप भी करने का मौका भी मिलने वाली है।
और आप परिस्थिति एवं नुकसान एवं नियंत्रण लाने की भी पूरी कोशिश करेंगे। समस्याओं का भी सामना करने की योजना बनाने में थोड़ा सा समय लगेगा। अपने ड्रीम प्रोजेक्ट से भी कम से कम उम्मीद रखें, फल मिलने में थोड़ा समय लगते हैं और इस दौरान से हार ना माने, ज़्यादा मेहनत करें, अच्छी अपेक्षा भी आपको रखने होंगे। और आप अपनी रिश्तेदारी में वफादार के लिए प्रतिबंध होने के कारण दूसरे लोग आप पर निर्भर रहते हैं और आपसे मदद की अपेक्षा रखते हैं। ऐसा करते वक्त आप अपने और विवेक में रहते हैं। किसी भी अवसर को भी लाभ उठाने के लिए आपकी क्षमता आपको बहुत ही फायदेमंद रहने वाली है और इस क्षमता से आप अपना भविष्य सुरक्षित भी और कर पाने की संभावना है। आने वाले दिनों में स्वयं में सुधारने लाना भी आपके सुधार लाना आपके लिए भी आदर्श रहेंगे और इसके लिए भी आपके मित्रजन तथा रिश्तेदार भी मददगार रहेंगे और स्वयं अपने आप को भी साथ में।